शनिवार को शिवपुरी कंट्रोल रूम में पुलिस को सूचना प्राप्त हुई कि ग्वालियर बायपास पर एक व्यक्ति ने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया है और कपड़ों में आग लगा ली है। सूचना मिलने पर तत्काल कोतवाली पुलिस ग्वालियर बायपास पहुंची और देखा कि कमरे में एक व्यक्ति बंद है, धुआं निकल रहा है। व्यक्ति का नाम चन्नू उर्फ आनंद जाटो, पुत्र रामकिश जाटो, उम्र 45 वर्ष, निवासी कमलागंज की कमरे से चिल्लाने की आवाज आ रही थी और सिलेंडर से गैस खोलकर आग लगाने की धमकी दे रहा था। युवक हाथ में लाइटर लिए हुए हैं तो तत्काल दरवाजा तोड़कर उस व्यक्ति के हाथ से लाइटर छीना एवं व्यक्ति को बाहर निकाला और सुरक्षित स्थिति में थाना लेकर आए। शिवपुरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट।
पहले ये बताओ।
मेरा नाम है आनंद जाटव।
आनंद जाटव, आप बताओ क्या दिक्कत है?
हाँ, और मेरा बाप का नाम है रामकिशन जाटव।
ठीक है, आप बताओ क्या बात हो गई है?
हम्म हम्म
बात जी हुई थी, इसने मेरे घर में धरी थी 1.5 लाख की प्याज।
हम्म।
सुनो भाई साहब, 1.5 लाख की प्याज रखी, पूरे मोहल्ले को पूछ लेना।
हाँ हाँ, सुनाओ सुनाओ। हम्म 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 हम्म
इसकी जो वो सार है ना, मंडी में जी काम करने लगी। मैंने मना करी कि मैं कमा के खिलाऊंगा तुझे, तो इसकी माँ ने कही नहीं मजदूरी कराई करने लग भैया, बच्चे छोटे हैं पाल लेगी, कैसे तो झुके मेरे हाथ में रहे जी, मजदूरी करने लगी।
हम्म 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 हम्म। हाँ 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 हाँ।
अब जी पूरा पैसा भैयों को दे रही है वो भौजाई। अब मुझसे क्या बात कहने लगी कि मेरी भौजाई रहेगी संग जी, वो हैगी
अच्छा। हाँ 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 हाँ।
कहीं जी रहेगी और जी मजदूरी करेगी। अब का मंडी में कमा लेने लगी है का कि मंडी में जो बाहर निकल गई औरत वो तो खराब हो ही गई, लेट के कमाती है बैठ के खाती है।
हम्म हम्म हम्म।
सुनो, अब वो तो कहा है जवान बबुटिया चार जने तुम जैसे काम पे लगाएंगे बा फायदा। अब जी कमा रही है तो एक बात बताना, तू कमा रही है, मैं तो उससे 1 रुपये नहीं मांग रही और ना मैं लेता, कि मैं खुद मजदूरी करता हूँ।
तो अभी अभी सुना सुनो सुनो, अभी क्या बात हुई है?
अभी क्या चाहते हो तुम?
अभी प्रॉब्लम ये 1,82,000 रुपये जी लेके गई, पहलम गई थी 82,000, फिर गई और अब तीसरी दफे गई है।
हम्म हम्म हम्म
मुझे जी जाकी भौजाई ले गई और जी और प्याज भर के ले गई मेरी 80,000 की।
हम्म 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 हम्म।
वो पैसा मेरे को नहीं चाहिए, वो नहीं कह रहा कि मुझे चाहिए, मैं तो मजदूर हूँ कमा लूंगा।
फिर ठीक है।
हैं, मेरे जो बच्चे हैं।
हम्म।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।